नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने कैमरे में वाटरमार्क कैसे लगा सकते हैं। जैसे कि आप जब भी फ़ोटो खींचते हैं तो लाइक आपका फ़ोन अगर रेडमी का है तो लिख के आ जाएगा redmi note 10 या इस टाइप से। फॉर एग्जांपल हम आपको दिखाते हैं, ये हमने कैमरा खोला और यहाँ पे हम एक फ़ोटो इस पर क्लिक करके खींच लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक फ़ोटो क्लिक की, अब हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए आप नीचे यहाँ पे आपको वाटरमार्क दिख रहा होगा Redmi Note 10 by X Y Z, ठीक है। तो ये आप कैसे लगा सकते हैं, इसके लिए आपको क्या करना है, अगर आपके में नहीं आता है तो यहाँ पे आपको थ्री लाइनिंग्स दिखेंगी, आप इस पर करिए क्लिक और क्लिक करने के बाद आप चले जाइए सेटिंग्स में, और सेटिंग में जाएंगे तो आपको सबसे ऊपर यहाँ पे दिखेगा एक ऑप्शन वाटरमार्क का, आपको इस पे करना है क्लिक। और अगर आपके में नहीं दिखाता है क्या कहते हैं वाटरमार्क तो ये ऑफ होगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, डिवाइस वाटरमार्क, ताकि जो भी आपका डिवाइस होगी उसका क्या कहते हैं वाटरमार्क नाम का वहाँ पे दिखेगा। तो यहाँ पे आपको ये कर देना है इनेबल। अब यहाँ पे कस्टम वाटरमार्क भी आप कुछ ऐड कर सकते हैं, अगर आपको कुछ भी ऐड करना है, अपना नाम लिखना है या फिर जो भी एक्स वाई जेड जो भी आपको लिखना है आप यहाँ पर लिख दीजिए, वो भी वहाँ पे दिखाएगा वाटरमार्क पे, ठीक है। और यहाँ पे सेव कर दीजिए। अगर आप चाहते हैं कि टाइम स्टैम्प भी ऐड हो जाए फ़ोटो पे तो आप इसको भी इनेबल कर सकते हैं, यहाँ पे इनेबल कर दीजिए। और उसके बाद जब आप कोई भी फ़ोटो क्लिक करेंगे तो आपको वहाँ पे वाटरमार्क भी दिख जाएगा। ये देखिए इधर यहाँ पे दिख रहा है redmi note 10 और मैंने वहाँ पे एक्स वाई जेड डाल दिया था तो वो भी दिख रहा है, ठीक है। और इधर साइड आपको टाइम स्टैम्प भी दिख जाएगा। तो I hope कि इस वीडियो से आपकी हेल्प हुई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।